नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ। बड़ी खबर सामने आ रही है गुजरात से। आपको बता दें कि गुजरात में aam aadmi party लगातार बिखरती हुई नजर आ रही है। arvind kejriwal को बड़ा झटका लग रहा है। बता दें कि अब इस बार aam aadmi party के दिग्गज नेता ने पार्टी छोड़ दी है। बता दें राजभा झाला ने पार्टी छोड़ दी है। दरअसल वो राजकोट के aam aadmi party के प्रमुख थे और उनका इस तरीके से पार्टी छोड़कर जाना kejriwal के लिए किसी बड़े झटके से कम नहीं है। बता दें राजभा झाला दरअसल BJP के नेता रहे थे, लेकिन इन्होंने aam aadmi party बाद में ज्वाइन कर ली थी। लेकिन कुछ वर्षों के बाद अब जो नाराजगी है वो साफ तौर पर सामने आ गई है और राजभा झाला ने aam aadmi party से इस्तीफा दे दिया है, पार्टी को अलविदा कह दिया है। बता दें विधानसभा चुनाव होना है गुजरात में, तारीखों का ऐलान हो चुका है। इसी के साथ ही लगातार जो कवायद है वो शुरू हो गई है। तमाम जो नेता हैं वो पार्टी बदलते हुए नजर आ रहे हैं और ज्यादातर लोग aam aadmi party छोड़ रहे हैं या फिर Congress का साथ छोड़ते हुए नजर आ रहे हैं। जब से isudan gadhvi का चेहरा aam aadmi party की ओर से सीएम फेस के तौर पर अनाउंस किया गया है, तब से पार्टी में खलबली ज्यादा मच गई है। तमाम नेता जो हैं लगातार गढ़वी के सीएम फेस अनाउंस होने के बाद से ही नाराज चल रहे हैं। जहां देखने को मिला था कि आपके दिग्गज नेता indranil rajguru ने घर वापसी कर Congress पार्टी फिर से ज्वाइन कर ली और उनका भी यही माना जा रहा था कि उन्होंने भी isudan gadhvi के सीएम फेस अनाउंस होने के नाराजगी की वजह से ही aam aadmi party को अलविदा कहा है, इस्तीफा दिया है। और कुछ यही बातें राजभा झाला के केस में भी निकल करके सामने आती है। यही कहा जा रहा है कि isudan gadhvi जब से सीएम फेस के उम्मीदवार के तौर पर सामने आए हैं, उनका चेहरा अनाउंस किया गया है, तब से पार्टी के कई नेताओं को झटका लगा है और लगातार इस नाराजगी की वजह से लोग पार्टी छोड़ करके या तो वो Congress में शामिल हो रहे हैं या BJP में शामिल हो रहे हैं। लेकिन अधिकतर जो लोग हैं कहीं ना कहीं BJP में शामिल इसलिए भी हो रहे हैं क्योंकि तमाम सर्वे में यही दिखाया जा रहा है कि एक बार फिर से गुजरात विधानसभा में भगवा लहर चल रही है और आने वाले समय में यानी कि 8 दिसंबर में जो रिजल्ट है वो BJP के फेवर में आना तय है, जिसकी वजह से जो तमाम नेता हैं वो लगातार BJP का रुख करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसी के साथ ही जब से aam aadmi party ने अपने उम्मीदवारों के टिकट का ऐलान किया है, उनके नामों की सूची सामने लाई है, इसकी वजह से भी नाराजगी काफी ज्यादा चल रही है।
और ये जो फेरबदल है वो बड़े पैमाने पर देखने को मिल रहा है। फिलहाल arvind kejriwal लगातार दौरा कर रहे हैं गुजरात का, लेकिन इससे कोई फायदा arvind kejriwal की पार्टी को होता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। विधानसभा चुनाव से ठीक पहले इस तरीके से पार्टी छोड़कर चले जाना, नेताओं की नाराजगी दिखाना, ये साफ तौर पर जाहिर करता है कि जब aam aadmi party में उनके नेता ही खुश नहीं है तो वो आखिर जनता को कैसे खुश रख सकते हैं। बात ये सिर्फ ना गुजरात की है, बल्कि ये चीजें दिल्ली में भी देखने को मिल रही है कि दिल्ली में जनता किस कदर बेहाल है। पंजाब के अंदर भी यही शिकायतें हैं, जहां ये कहा करते थे कि पंजाब में किसान बहुत ज्यादा खुश रहेंगे, उन्हें प्रॉब्लम्स नहीं होंगी पराली को लेकर के या फिर अपने उपज को लेकर के उन्हें आंदोलन नहीं करना होगा, धरना नहीं देना होगा, उनकी बातें सुनी जानी चाहिए और सुनी जाएंगी आपकी सरकार में। लेकिन देखने को मिल रहा है छह सात महीने से भी ज्यादा हो गया है पंजाब के अंदर aam aadmi party की सरकार बने हुए, लेकिन वहां पे देखने को मिलता है कि कैसे अगर किसान आंदोलन भी करते हैं तो उनके आंदोलन को छुपा दिया जाता है, दबा दिया जाता है, क्योंकि कोई मीडिया कवरेज वहां पर नहीं जाती है, जिसकी वजह से ये चीजें सामने नहीं आ पाती। लेकिन ये चीजें देखने को मिली है कि कैसे किसानों ने संगरूर, जो कि वहां के सीएम भगवंत मान का आवास है, वहां का विधानसभा क्षेत्र है, उनके आ, उनके विधानसभा क्षेत्र संगरूर में ही कैसे किसानों ने यह आंदोलन किया है, ये तस्वीरें भी सामने आई है। इसी के साथ ही arvind kejriwal तमाम बातों की, तमाम समस्याओं के समाधान की बातें करते हैं, कहते हैं कि अगर हमारी यहाँ पे सरकार बन जाएगी तो वहाँ की समस्याओं को हम समाधान देंगे, समस्याओं का निपटारा करेंगे करके बार-बार यही वो arvind kejriwal कह रहे हैं कि गुजरात में हमारी सरकार बन जाएगी तो यहाँ की समस्याओं को निजात दिलाएंगे और समाधान करेंगे। और पंजाब में भी उन्होंने यही वादा किया था, खासकर पराली की समस्याओं को लेकर के, और वहां पर नशे को लेकर के उन्होंने बदलाव की बात कही थी, सुधार की बात कही थी। लेकिन आज भी देखने को मिल रहा है कि पराली जलाने की जो घटना है वहां पर और भी ज्यादा बढ़ गई है। इसी के साथ ही जो नशे पे उन्होंने बात की थी कि पंजाब को नशा मुक्त कराएंगे और इस पर वो काम करेंगे, तो ये भी चीजें देखने को मिल रही है कि अब तो पंजाब में कंडीशन और भी ज्यादा खराब हो गई है। वहां के जो युवक हैं और भी ज्यादा नशे के आदी हो चुके हैं और ये तस्वीरें आए दिन सोशल मीडिया पर आपको देखने को मिल जाएगी कि किस कदर पंजाब उड़ता हुआ नजर आता है। फिलहाल जिस तरीके से वो तमाम राज्यों की समस्याओं के समाधान की बात करते हैं, तब तक ही करते हैं जब तक कि kejriwal की सरकार वहां पर नहीं बन जाती। जब सरकार बन जाती है तब ये तो समस्याएं ही रहती हैं, उनके समाधान का कुछ भी पता नहीं चलता है। लेकिन ऐसा ही वादा वो गुजरात में कर रहे हैं, तमाम वो दावा दिखा रहे हैं कि इस बार गुजरात में जो टक्कर है वो सीधे BJP वर्सेस aam aadmi party के बीच में है और aam aadmi party को जीत हासिल होगी। तमाम सर्वेज में वो फेरबदल करते हैं और ये दिखाने की कोशिश करते हैं कि aam aadmi party चुनाव में जीत हासिल कर रही है और BJP को पीछे छोड़ देगी। लेकिन ये जो चीजें हैं सिर्फ उनके ओपिनियन पोल्स में दिखाई देते हैं, उनके किए गए दावों में दिखाई देते हैं।
अगर हम हकीकत की बात करें, जो कि तमाम बड़े News चैनल हैं, चाहे हम टाइम्स नाउ ना भारत के सर्वे की बात करें, एबीपी News के सर्वे की बात करें, जी News के सर्वे की बात करें, तमाम ऐसे सर्वे हैं जो ये दिखाते हैं कि जीत वहां पर BJP पार्टी की हो रही है। 27 सालों से बरकरार है वहां पर BJP की सत्ता। ऐसे में इस साल भी वहां पर BJP की सरकार बननी लगभग तय मानी जा रही है। और इसी के साथ ही लोगों की अगर ओपिनियंस की बात की जाए तो लोग भी यही कहते हुए नजर आ रहे हैं कि वो BJP की सत्ता से बहुत खुश हैं और गुजरात में काफी ज्यादा विकास भी हुआ है। आपको बता दें कि जो गुजरात के मॉडल का जिक्र है वो लगातार किया जाता है कि किस तरीके से गुजरात ने डेवलपमेंट किया है और वहां की सरकारों ने गुजरात के विकास में काम किया है। लेकिन अब arvind kejriwal ये कहते हैं कि गुजरात में तो कोई विकास हुआ ही नहीं है। जिसके बाद इसको लेकर के लोगों ने भी आक्रोश जताया और उन्होंने सीधे तौर पर गोमती रिवर फ्रंट और इसी के साथ ही यमुना का जो जल है उसको शेयर करते हुए, उसकी तस्वीरें शेयर करते हुए सवाल उठाए कि ये है Modi सरकार का काम और ये है आपकी सरकार का काम, इसमें कितना फर्क है और कितने वादे आपके द्वारा किए गए हैं ये सभी को पता है। आप 2014 से आए हैं सत्ता में, आपने तब से दिल्ली की यमुना को साफ करने का वादा किया, लेकिन आपने अभी तक उसको पूरा नहीं किया, तो हम आपकी बातों का कैसे विश्वास कर ले। और ये जो चीज़ें हैं वो साफ तौर पर देखने को मिलती है कि arvind kejriwal जो है अपने द्वारा किए गए वादों को पूरा करते हुए नहीं दिखाई देते। तमाम तरीके के किसान हड़ताल करते हैं, धरना करते हैं, जो टीचर्स हैं वो धरना करते हैं, लेकिन इन चीज़ों को छुपाया जाता है, मीडिया में ये चीज़ें नहीं आ पाती हैं, जिसकी वजह से दिल्ली और पंजाब के लोगों को लग रहा है या फिर उसके बाहर के लोगों को लग रहा है कि kejriwal सरकार में ऐसी चीज़ें नहीं हो रही है, लेकिन ये चीज़ें सोशल मीडिया पर सामने आ ही जाती हैं। इस तरीके से किसान परेशान हैं पंजाब के अंदर, वो भी तस्वीरें सामने आ जाती है। फिलहाल जिस तरीके से लगातार चुनाव से पहले एक के बाद एक झटके लग रहे हैं arvind kejriwal को, जिस वक्त arvind kejriwal को ये जरूरत है कि पार्टी मजबूत होनी चाहिए, पार्टी के तमाम नेता जो हैं प्रचार करें चुनाव को लेकर के, तब ऐसे में देखने को मिल रहा है कि जो नेता हैं वो लगातार aam aadmi party से नाखुश नजर आ रहे हैं, पार्टियां छोड़ रहे हैं और इससे चुनाव में जो हार है वो लगभग तय मानी जा रही है, क्योंकि जब नेता ही arvind kejriwal का साथ नहीं दे रहे हैं तो ऐसे में कैसे उम्मीद की जा सकती है कि जनता उन्हें वोट देगी और उनकी सरकार गुजरात के अंदर बनाएगी। इसी के साथ ही कई लोगों का ये भी कहना है कि वो दिल्ली में पूरी तरीके से दिल्ली की जनता का देखभाल नहीं कर पा रहे, वो चुनाव प्रचार में व्यस्त है, तो ऐसे कैसे माना जा सकता है कि जब वो दिल्ली की देखभाल नहीं कर सकते तो ज़रूरी है कि वो गुजरात की जनता का ख्याल रखें और गुजरात की जनता से किए गए वादों को पूरा करें। फिलहाल जिस तरीके से राजभा झाला हो या फिर इंद्रनील गुरु हो, ऐसे कई दिग्गज नेता हैं जो लगातार aam aadmi party का दामन छोड़ रहे हैं और अपनी अपनी घर वापसी कर रहे हैं। जो जिन पुरानी पार्टियों से वो आए हैं उन पार्टियों में वापस जा रहे हैं और ऐसे में राजभा झाला का पार्टी से इस्तीफा देना, पार्टी को अलविदा कहना, ये कहा जा रहा है कि उनकी फिर से घर वापसी हो सकती है और वो BJP में शामिल हो सकते हैं। जिस तरीके से एक के बाद एक लगातार झटके kejriwal को लग रहे हैं, तो इससे aam aadmi party Gujarat में लगातार टूटती हुई नजर आ रही है, पूरी तरीके से बिखरती हुई नजर आ रही है। फिलहाल आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।